28 सितंबर 2023 को मेरे क्लिनिक पे तीन पेशेंट्स रिपोर्ट हुए। पहला केस पुराने dental ब्रिज यानी ओल्ड dental ब्रिज की कंप्लेन थी। सेकंड जो केस रिपोर्ट हुआ वो था ब्रेसेस से रिलेटेड। थर्ड जो केस रिपोर्ट हुआ वो था dental प्रोस्थेटिक्स यानी नए दांत जो उन्होंने होता है उन्होंने लगवाने थे, उससे रिलेटेड वो केस रिपोर्ट हुआ था। इन केसेस को हमने किस तरह से डील किया जानते हैं आज की वीडियो में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है डॉक्टर दानियाल फ़ारूक और मैं पीएमसी यानी पाकिस्तान मेडिकल कमीशन से एक रजिस्टर्ड Dental सर्जन हूँ। और जो मेरे पास ये 28 सितंबर 2023 को तीन पेशेंट्स रिपोर्ट हुए थे, उसमें जो सबसे पहला केस था जिसमें मैंने जिक्र किया कि dental ब्रिज की कंप्लेन से रिलेटेड पेशेंट रिपोर्ट हुआ, उनकी ये प्रॉब्लम थी कि उन्होंने तकरीबन तीन से चार साल पहले एक dental ब्रिज लगवाया था और उस dental ब्रिज में एक कंप्लेन उनकी एक साल के बाद आने लगी थी कि वहाँ खाना फंसता था और कभी कभी माइल्ड सी उनको पेन होना शुरू हो जाती थी। अब उन्होंने क्या काम किया, उन्होंने इंतज़ार किया कि वेल एंड गुड खुद ही ठीक हो जाएगा, कभी होता था कभी नहीं होता था, लेकिन डिले करने की वजह से एक स्टेज उनकी ऐसी आ गई कि उनको परसिस्टेंट यानी मुसलसल पेन आना शुरू हो गया। हमारे पास जब रिपोर्ट हुई, हमने उनको चेक किया क्लिनिकली, क्लिनिकल देखने पे हमें पता चला कि उनके दांतों की कंडीशन इतनी ज़्यादा ख़राब हो चुकी थी कि नीचे हमें खुराक के ज़र्रात मिले थे मसूड़े के अंदर से जो हमने निकाले, वैसे उनको वो ब्रश से नहीं निकल रहे थे। अब जब हमने उसको रिमूव किया तो मसूड़ा उनका काफ़ी हद तक डैमेज भी था और उनको दांत को टच करने पे उनको पेन हो रही थी। हम एक चीज़ करते हैं, आपने जिनका dentist है जिनका वास्ता पड़ा उन्होंने नोट किया होगा, हम एक औजार, हम उसको कहते हैं dental मिरर, वो इस्तेमाल करते हैं दांतों को टच करके हम प्रेस करते हैं, हम उसको कहते हैं परकशन करना। परकस करके हम उसमें चेक करते हैं कि आइदर दांत में कोई प्रॉब्लम तो नहीं आ रही है, अंडरलाइन कोई dental इन्फेक्शन के चांसेस वगैरह या एनी अदर प्रॉब्लम जो होता है, प्रेशर पेन किसी भी तरह का तो नहीं है, ठीक है। अब हमने प्लान उसमें ये किया कि हम उनका पुराना ब्रिज लाजमी रिमूव करेंगे और उसको रिमूव करने के बाद क्लिनिकली भी देखेंगे कि नीचे क्या स्टेटस है और फिर हम एक्सरे पे जाएंगे। अब यूजली अगर हम पहले एक्सरे पे चले जाएं हमें dental इन्फेक्शन का साइन नज़र आ जाएगा, बट टूथ स्ट्रक्चर जो होता है वो हमें नज़र नहीं आएगा, ठीक है, इसीलिए एक्सरे पे उस तरह से नज़र नहीं आता। अगर हम उसको रिमूव करके dental एक्सरे पे जाएंगे तो हम ज़्यादा बेहतर प्लान की तरफ जा सकेंगे। लाइक अगर रिमूव करने के बाद कई बार दांत टूट भी जाते हैं और उस केसेस में हमारा प्लान चेंज भी हो सकता है। So whatever we will do, हम उसको रिमूव करने के बाद ही प्लान करेंगे। वो इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में जब हम प्लान वर्क की तरफ जाएंगे मैं इंशाल्लाह वो भी डिस्कस करूँगा। सेकंड जो केस है वो हमारे पास था ब्रेसेस यानी ऑर्थोडोंटिक्स का। ये बच्ची है जी, इसका तकरीबन सतारह साल उम्र है। एक साल पहले ये तकरीबन मैंने केस स्टार्ट किया था इसका। ये आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पे, इसके यहाँ पे दांतों में गैप है, यहाँ से दांत टेढ़े मेढ़े हैं और ये आप देख सकते हैं, ठीक है। ये इसके ऊपर वाले दांत है कुछ इस तरह से और ये इसके कुछ नीचे वाले दांत आपको नज़र आ रहे हो।
और ये मैंने साथ अब लिंक दिया है, ये आपके ऊपर स्क्रीन पर आ रहा होगा। ये शॉर्ट्स है मेरी, यहाँ पे इस बच्ची का अब एक साल के लगभग एक साल के बाद आप इसकी कंडीशन आप देख सकते हैं, माशाल्लाह बड़ी अच्छी कंडीशन हो गई है, दांत एक प्रॉपर अलाइनमेंट में आ गए। दांतों के बीच में कुछ माइनस स्पेसेस रह गई जिसको हम इंशाल्लाह नेक्स्ट फ्यू मंथ्स के अंदर कवर अप करके उस पेशेंट को हम रिटेनर्स देंगे। रिटेनर्स क्या होते हैं अगली आने वाले वीडियोस में मैं आपको बताता रहूँगा साथ साथ डिटेल में, तो वो दे के हम इंशाल्लाह उस केस को वाइंड अप कर देंगे, ठीक है। थर्ड जो केस रिपोर्ट हुआ वो हुआ हमारे पास जी, उन पेशेंट की डिमांड थी कि वो dental प्रोस्थेसिस यानी फिक्स दांत जो होता है वो लगवाना चाहती थी, क्योंकि उनके सामने के कुछ दांत मिसिंग थे, एक से दो दांत उनके ना मिसिंग थे। अब जब हमने उनकी क्लिनिकली जब उनको चेक किया तो उनकी कंडीशन कुछ इस तरह से थी, ये आपके पास स्क्रीन पे आ रहा होगा। अब इसमें क्या था कि ऐसी कंडीशन में कि आपको नज़र आ रहा है कि दांतों के आसपास खुराक के ज़र्रात चिपके हुए हैं, ये पहाड़ नज़र आ रहा होता है ना, हम इसको उर्दू में कहते हैं कि मासखोरा, इंग्लिश में कहते हैं टार्टर, हमारी लैंग्वेज में हम इसको कहते हैं कैलकुलस एंड प्लाक। अब इसको रिमूव करना ज़रूरी होता है, क्यों? Because this is a disease. अगर आप कहते हैं ना कि जी इसको रिमूव ना करें और इसके बगैर ही किसी dental ट्रीटमेंट की तरफ जाएं, वेल एंड गुड। मैं एक चीज़ हमेशा कहता हूँ, हमारा क्या है, हम तो कुछ भी कर देंगे कि आप किस लिए आपका फ़र्ज़ बनता है कि जो हम गाइडलाइंस देते हैं आप उसको फॉलो करें। पर्पस नेचुरल चीज़ को नेचुरल फॉर्म में मैक्सिमम टाइम तक प्रिजर्व करना इज़ ऑलवेज द बेस्ट. इसलिए हमेशा ये चीज़ नोट ज़हन में रखें, आप जितना आर्टिफिशियल ट्रीटमेंट की तरफ जाते हैं हमारा काम उसमें ईजी हो जाता है। इसलिए अगर हम आपको गाइडलाइन दें ना कि जी आप आर्टिफिशियल ट्रीटमेंट की तरफ जाएँ तो उसमें जी क्या होता है, आपका उसमें नुकसान ज़्यादा होता है। इसलिए कोशिश करें कि पहली चीज़ हमेशा ये होती है कि जब dentist आपको ये एडवाइस कर रहा है कि आप नेचुरल स्ट्रक्चर को बता बचाएं तो आप dentist की बात सुनें, उनकी चीज़ को फॉलो करें हमेशा, ठीक है। अब उसमें क्या है कि अभी जो पेशेंट थी हमने उनको गाइड किया कि आपके जी दांतों की पहले स्केलिंग होनी चाहिए, तब हम यहाँ पे कोई फिक्स चीज़ लगाएंगे। Let's suppose अब इनके दांत जो होते हैं यहाँ से हिलना भी शुरू हो गए थे, हमने की सफाई कर दी थी, क्लीनिंग ये तैयार हो गई थी, हमने क्लीनिंग उसी दिन कर दी थी। तो उससे क्या था, अब इन, इनको हमने ज़रा फॉलो अप पे रखे थ्री टू फोर डेज़ पे, ताकि ज़रा गम्स हेल्थ थोड़ी सी बेहतर हो जाए। तो फिर जाके हम कंडीशन देखेंगे, आइदर जो दांत है ज़्यादा अगर मोबाइल वगैरह या हिल वगैरह है, हम हो सकता है इसको निकाल लें, फिर हम उसके अकॉर्डिंगली प्लान करें कि अब कितने दांत लगने, उससे मुतल्लिक हम पेशेंट को भी गाइडलाइन देते रहेंगे और आपको भी इंशाल्लाह बताएंगे नेक्स्ट आने वाली वीडियोज़ में कि उन पेशेंट के साथ क्या कंडीशन है, हमने किस तरह से उनकी प्लानिंग मजीद की। तो ये थी जी आज की वीडियो। इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है कि आपको थोड़ी बहुत इन्फॉर्मेटिव कंटेंट जो होता है वो आपको मिला होगा आज सुनने को, ठीक है। इसी, इसी तरह मैं इंशाल्लाह आने वाले व्लॉग्स वगैरह में वीडियोस अपलोड करता रहूँगा। और आपसे दरख्वास्त है कि अगर आपने मेरे चैनल पे अभी आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन का बटन सब्सक्राइब के साथ जो है उसको ज़रूर दबाइएगा ताकि आप आने वाली हर वीडियो से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन जो होता है वो मिलती रहे। दुआओं में याद रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल। अल्लाह हाफिज़।